यह कोरल रो की सेकेंड एक्सरसाइज है इसमें हम एक बिल्डिंग बना रहे हैं रेक्टेंगल के थू यह मैंने मिरर किया और इसको सिफ्ट के थू इसको स्टेच किया रेट कलर दिया इसको राइट से स्टेच करके इंसाइट करेंगे और इसको डोर बना रहे है अभी जो ब्लू रेक्टेंगल है इसको अंदर रिड्यूस किया और इसको इसको इनर सेट बनाया इसको फिर कंडेंस किया और इसको ब्लू सिट बनाया यह हमारा दूर इस बिल्डिंग कर रेडी हो गया इसको ड्रैग करके इधर लाए विंडो बनाने के लिए और इसको नीचे से शॉल्ड किया इसको स्पेस स्पेस कर लिए यह हमारा एक फ्ल्याट का एक फ्लोर त्यार हो गया does टोटल को सेलेक्ट और वाल करके इसको ड्रैक किया, कंट्रोल आर करके रिपीट किया, अज उपर वालब फ्लैट है उसके ग्रेसेट को हमने कंडेंस किया, और उसकी एक कापी हमने राइट सेट किया, repeat बटन दबाके उस पर मैंने एक टैक्चर डाला और वो टैक्चर f11 करने से वो टैक्चर सेट आ जाता है उस टैक्चर को हमने एप्लाई करके उसको नीचे स्टेज कर लिया क्योंकि लास्ट आपजेक्च सबसे उपर आता है इसलिए उसको सेलेक्ट करके सिफ्ट पेज डाउन करने से वो अबजेक्ट पीछे चला गया तो जो हमारा टैक्शर पड़ा था वो पीछे चला गया टोटल बिल्डिंग को सेलेक्ट करके हमने मिरर कर लिया अब बिल्डिंग का सबसे पहला रेक्टेंगल था उसको रिड्यूस करके हमने उसे स्टेज किया और उस पे हम फिर एक टैक्शर डाले स्पाइक टैक्शर और स्पाइक टैक्शर से हमारे बिल्डिंग का जो बाउन्डरी है वो इस पाइक में आ जाएगा जिसे नॉर्बल कलर होते है जिसमें टैक्शर कलर होते है टैक्शर उस पे अपलाई कर दिया अब उसको हमने एक बाउन्डर टाइप का बाउन्डरी का बनाया दोनों को सेलेक करके डिडियूस किया साइट्स में लेफ्ट साइट और इसको परलेलोग्राम करके एरो बॉक्स से उपर स्टेज करके सिफ्ट पेज डाउन कर दिया थोड़ा सा ब्लैक कलर एड कर दिया इसको मिरर किया और मिरर से इसको मैं राइट साइड लेके आया राइट साइड आने के बाद इसको shift page down करके उसको back कर दिया हमारी पूरी building और boundary त्यार हो गई अब उसमें gate लगाने के लिए shift की के थूर हमने condense किया और उसको stage करके up किया अब करने के बाद हमने building का pillars बनाना है side करके हमने color लिया और इस पर fountain color डालने के लिए फिर f11 की press किया f11 की press करके हम left side और right side में इसका set on कर लेते हैं और यह set हमारा blue हो गया और बीच में light effect डालने के लिए white color अपलाई करेंगे जिससे एक हमारा pillar का look आ जाएगा इसको okay किया और यह pillar की तरह लुक आ गया इसको opposite किया इसको थोड़ा से stage कर दिया pillar के उपर जैसे steps होते हैं इसके दो step और extra बना लिये और इसके बाद इसके उपर एक हमे light bulb लगाना है बल्ब को circle बनाया pillar से select किया और see करने से इसका alignment center हो जाता है जो हमारा बाल में है उसको color हमने red color apply किया और yellow color apply किया दो combination इस पर apply होने के बाद इसको हमने जो यह हमारा linear effect है इसको हम radial effect में convert करते है यह radial हो जाएगा color center से उभर हो जाएगा इसको ok करेंगे और इस पर अब outer glow effect लगाएंगे जो हमेरे blend tool में की plate में होता है outer glow और यह outer glow को हमने apply किया और थोड़ा सा अंदर circle के stage किया तो वह हमारा outer glow color निकलाते है अब color का जो light है और black तो होता नहीं है उसके लिए उसको हम पर red करते है और red यह yellow का एक light करते हैं जिससे वह blue हो जाता है इसको select करके हम इस पूरे set को drag करके right side लाके जख देते हैं अब इस gate को पूरा complete करना है gate को right side से stage किया leave original किया mouse के right button को दबा करके इसको फिर एक door बना जाया इसका और इस door को बनाने के बाद यह हमारा पूरा gate तयार हो जाता है अब इस building की boundary बना रही है तो पूरे नीचे वाली boundary line को ले करके उसको उपर लेके जाते हैं और यह उपर जाके इसको right side से stage कर लेते हैं तो यह boundary हमारी उपर की तरफ चली जाती है है इसका height थोड़ा सा कब कर देते हैं इसको नीचे लाते हैं और इसके height को चली ऐसे कर देते हैं Left side stage कर देते हैं अब इसको बढ़ा करके float के room case से इसको भी stretch कर लेते हैं इसको पूरा select करते हैं और इस selection के बाद इन दोनों sit को लेकर फ्राइब कर लेते हैं। आर करने से इसका एलाइमेंट राइट हो जाता है। अब इक हम इसका वाटर टैंग बना रहे हैं। बनाने के लिए एक क्रेंगल लेते हैं। और rectangle के corner को पकल के shape tool से थोड़ा सा अंदर stage करते हैं तो वो एक elliptical shape में आ जाता है जैसा कि water tank होता है और उस water tank को बनाने के बाद object सबसे उपर होता है shift page down करके object को select करके पीछे कर देते हैं और water tank है तो वो spike उस पर दिखनी चाहिए है इसको apply करके उस पर spike apply कर लेते हैं और total set को एक साथ select करते हैं और हमारा पूरा flat तयार हो जा रहा है